असलावनेकुम वेलकम टू मैं चैनल माइनेम इस उमेर सलीम आज हम कंटिन्यू करने वाले हैं HTML की सीरीज को जिसमें हम आज काम करने वाले हैं HTML टैग्स एंड पैराग्राफ्स के उपर ये एलिमेंट बहुत ही एहम एलिमेंट्स हैं HTML के अंदर जो के हमें वेब पैजिस को तरतीब देने के लिए ज़रूरी है और ये बहुत ही ही एहम होते हैं तो हम शुरू करते हैं HTML heading से तो ये जो हमारे पास previous वीडियो का डेटा है ये सारा हम इधर से डेलीड कर देते हैं इसको मैं डेलीड कर देता हूं ये CSS जो हमने राइट की ती इसको मैं ड क्लिड कर देता हूं ताकि आपको बिल्कुल समझाए हम न्यू फाइल बनाके शुरू करते हैं तो इसको नाम हम दे देते हैं content.html सबसे पहले exclamation लिखेंगे देखें ये हमें image abbreviation दे रहा है इस पर क्लिक करेंगे तो हमारे पास सारा डेटा आ चुका है तो हम क्या करते हैं live server के ओपर चला जाता है go live के ओपर क्लिक किया हमने ये देखें हमारा server start हो चुक है तो testing के लिए हम इसका name change कर देते हैं content इदर से इसको close कर देते हैं अब ये देखें हमारे पास name change हो चुका है मतलब कि हमारा code working में है जो हमारे पास heading के tag होते हैं वो 6 होते है h1 h2 h3 h4 h5 and h h6 तो सबसे पहले इन्हें देख लेते हैं कि यह किस तरह से होते हैं h1 हम लिखेंगे तो यह देखें auto complete हो गया हमारा जो यह h1 tag है यह हमारा opening tag और यह h1 यह हमारा closing tag है तो इदर हम लिख देते हैं this is my h1 heading अब देखते हैं क्या होता है web browser पर हम जाएंगे यह हमारी सबसे ब क्या करते हैं h2 this is my h2 heading यह देखें यह उससे small heading है similar इसी तरह h3 हम करेंगे this is my heading h3 heading यह देखें इसका size उससे कम हो चुक है मैं आपको थोड़ा zoom करके दिखा दूं यह देखें h1 का size जाद है फिर उससे small size है h2 का फिर उससे small size है h3 का तो इसी तरह हम बाकी h भी देख लेते हैं heading tags भी देख लेते हैं h4 this is my h4 heading यह देखें this is my h5 heading यह देखें h5 भी हो चुक है हमारी अब लास्ट वन h6 this is my h6 heading अब देखें क्या होता है यह देखें हमारे पास सारी heading हमारी आ चुकी है heading है h1 सबसे बड़ी heading है उससे small heading है h2 उससे small h3 और इसी तरह सबसे small क्या आ जाती है heading हमारे पास h6 तो इसके बाद हमारे पास क्या आ जाता है paragraph को हम देख लेते है paragraph tag के लिए हमने write करने के लिए article के अंदर हमने अकसर देखें होते है articles के अंदर heading h1 h2 h3 से होती है लेकिन जो बाखी के content होता है वो सारा content के जरिए लिखा जाता है तो इदर हम लिख देंगे paragraph हम इदर use एक और heading देने के लिए फिर हम क्या करेंगे दबारा से p tag का use करेंगे this is this is our description यह देखेंगे अब अगर मैं चारा हूं कि मैं यह description को bold कर लूं without styling तो हम क्या करेंगे हम strong tag का use करेंगे इसमें मैं पहले space add कर देता हूं strong यह देखें इसको जैसे ही बंद किया यह हमारा हो चुका है अब हम क्या करेंगे अपना यह जो data इसको copy करेंगे cut कर लेंगे और इधर paste कर देंगे यह देखेंगे यह हमारा bold हो चुका है और अगर हम चारें कि यह text हमारा half कुछ एक line में आ और half को next line में आए तो हम क्या करेंगे br tag का use करेंगे br tag ऐसा tag है जिसका ना opening tag होता है और ना ही closing tag होता है यह देखें इससे आगे line break हो चुकी है अब let's suppose कि आप किसी को bold करना चारे हैं यह बोल्ट के लिए तो यह use हो गया यह आप italic करना चारे हैं तो उसके लिए क्या करेंगे आप 맞 या जो recommended है वो ये em tag ही किया जाता है इसके दिलावा italic tag भी होता है लेकिन वो use नहीं किया जा रहा होता है जातर ये ही use किया जा रहा होता है ये देखें लिए ये हमारा italic हो चुका है Let's suppose कि अब आप इनके दरम्यान में एक line add करना चारे है horizontal तो उसके लिए क्या करें हम HR tag का use करेंगे ये देखें एक horizontal line आ चुकी है जिसको कहते है हम horizontal rules I hope so कि आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी प्लीज हमारी चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिए ताकि आप तक आने वाली मारे न्यू वीडियो की update पहुँचती रहे